Honda S P एक के 2024 model में नई sports edition को शामिल किया गया है। उसके साथ आपको बड़े बदलाव भी देखने को मिली है फीचर और कलर को लेकर। साथ ही दोस्तों कीमत में ही बदलाव हुआ है। तो आइए बात करते हैं स्टैंडर्ड मॉडल से शुरू करते हैं डिटेल को जानना। तो स्टैंडर्ड मॉडल की पहली कलर है इंपीरियल रेड मेटालिक, ये दूसरी आपको मिल जाती है ब्लैक में, तीसरी आपको मिलती है मैट एक्सिस ग्रे, ये चौथी है पर्ल सायरन ब्लू, पांचवी आपको देखने को मिल जाती है मैट मार्बल ब्लू मेटालिक। वहीं हम sports edition की बात करेंगे, पहली आपको देखने को मिल जाती है हैवी ग्रे मेटालिक वाली कलर जैसे कि आप देख रहे हैं, और ये दूसरी आपको मिलती है डिसेंट ब्लू मेटालिक। इस गाड़ी में आपको देखने को मिलती है एलईडी हेडलाइट और डीआरएल बल्ब वाली इंडिकेटर के साथ। sports edition में आपको नई पैटर्न यहाँ पर दी गई है, साथ ही आपको sports edition की ब्रांडिंग यहाँ पर दी गई है एसपी एक के साथ। बॉडी कलर के आपको मिलते हैं ग्रैब हैंडल, नई आपको मिली है रिम स्ट्रिप इसमें। फाइबर वाले आपको चैन कवर देखने को मिल रही है ब्लैक इंजन के कॉम्बिनेशन में। गाड़ी के रियर की हम बात करेंगे, वल वाले टेलाइट आपको ऑफर की जा रही है। तो आपको ऐसी कुछ लुक यहाँ पर देखने को मिलेगी sports edition की। इसके स्टैंडर्ड एडिशन की हम बात करेंगे, Honda का थ्री एम्बलम आपको देखने को मिल रहा है। ऐसे कुछ आपको ब्लैक के साथ कॉम्बिनेशन देखने को मिल रही है। एसपी एक की ब्रांडिंग है, सिंगल सीट आपको मिल जाती है काफी बड़ी। ये गाड़ी disc और drum ब्रेक दोनों में ही अवेलेबल है। यहाँ पे आपको क्रोम की वर्क देखने को मिली है साइलेंसर के ऊपर। ये दोनों एडिशन आपको कैसी लगी है जरूर से आप कमेंट करिएगा। इस गाड़ी में आपको मिलते हैं फुल Digital मीटर, जिसमें कि आपको गियर की इंडिकेटर, क्लॉक और ट्रिप की जानकारी के साथ मिल जाती है फ्यूल की इंडिकेशन। साथ दोस्तों आप देख पाएंगे रियल टाइम Mileage की भी जानकारी। यहाँ पर सिंगल स्विच से आपको मिल जाती है स्टार्ट स्टॉप की सुविधा, इंटीग्रेटेड स्विच आपको मिल जाती है पासिंग और हाई बीम के लिए। और गाड़ी के दोस्तों गियर इंडिकेटर की हम बात करेंगे, पांच गियर आपको मिलते हैं, एक गियर लगती है नीचे, फिर है न्यूट्रल, फिर ऊपर लगेगी दो तीन चार पांच। आइए कीमत से पहले बात करते हैं गाड़ी की इंजन और परफॉर्मेंस के बारे में। इंजन आपको मिलता है एक सौ तेईस पॉइंट नाइन फोर सीसी का प्रोग्राम एफ आई इंजन। पावर आपको देती है ten point seven two B H P की, टॉर्क यहाँ पर जनरेट करती है टेन पॉइंट नाइन न्यूटन मीटर की। साठ के पर Mileage कही जा रही है। गाड़ी की टॉप स्पीड है करीबन सौ किलोमीटर प्रति घंटे की। पांच गियर है, सामने आपको मिलेंगे टेलीस्कोपिक सस्पेंशन, पीछे आपको मिलेंगे हाइड्रोलिक वाले। इसमें आपको सामने drum और disc ब्रेक की सुविधा देखने को मिल जाती है सीबीएस यानी कॉम्बी ब्रेक सिस्टम के साथ। पीछे आपको मिलते हैं drum ब्रेक। सामने आपको मिलते हैं अस्सी सौ अठारह के टायर फोर्टी सेवन प्लाई रेटिंग वाले, पीछे आपको मिलते हैं सौ अस्सी अठारह के फिफ्टी थ्री प्लाई रेटिंग वाले ट्यूबलेस टायर, जो कि दोस्तों काफी वाइड अब हो गई है पहले से। गाड़ी की लंबाई है दो हजार बीस एम एम की, चौड़ाई है सात सौ पचासी एम एम की, ऊंचाई है ग्यारह सौ तीन एम एम की, सीट हाइट आपको मिल जाती है सात सौ नब्बे एम एम की, व्हील बेस है बारह सौ पचासी एम एम की, वेट है करीबन एक सौ सोलह किलोग्राम और फ्यूल टैंक आपको मिल जाती है ग्यारह पॉइंट दो लीटर की। तो ये गाड़ी अभी तीन वेरिएंट में उपलब्ध है, drum ब्रेक में, disc ब्रेक में, sports edition में। तो दोस्तों drum ब्रेक की एक शोरूम कीमत शुरू हो जा रही है पचासी हजार आठ सौ रुपए से। आरटीए रोड टैक्स इंश्योरेंस के चार्ज को शामिल करने के बाद ऑन रोड कीमत आपको पड़ेगी एक लाख दो हजार रुपए से लेकर एक लाख चार हजार रुपए के अंदर ही। वहीं disc ब्रेक मॉडल की बात करेंगे, इसकी एक शोरूम कीमत है नवासी हजार आठ सौ, ऑन रोड कीमत आपको पड़ेगी एक लाख सात हजार रुपए से लेकर एक लाख नौ हजार रुपए के अंदर ही। और ये तीसरी है sports edition, जिसमें कि आपको नई कलर देखने को मिली थी, उसकी एक शोरूम कीमत है नब्बे हजार तीन सौ, ऑन रोड कीमत आपको पड़ेगी एक लाख आठ हजार रुपए से लेकर एक लाख ग्यारह हजार रुपए के अंदर ही। तो आप अगर इसके लेने की सोच रहे हैं disc ब्रेक वाली मॉडल, जो कि सबसे पॉपुलर वेरिएंट है अभी, जिसकी ऑन रोड कीमत एक लाख सात हजार से शुरू होती है, बिना दोस्तों कोई भी यहाँ पर एक्सेसरीज लगाए, तो पचास हजार रुपए डाउन पेमेंट करने पर लोन अमाउंट आपको लेना पड़ेगा फिफ्टी सेवन थाउजेंड का। बारह परसेंट ब्याज दर के हिसाब से दो साल के लिए मंथली किस्त आपकी बनेगी दो हजार छह सौ रुपए की। ढाई साल की बात करेंगे दो हजार दो सौ, तीन तीन साल की बात करेंगे एक हज़ार नौ सौ रुपए। तो ये थी एस पी एक सौ पच्चीस को लेकर अपडेट, कितनी कलर है, कितनी वेरिएंट है, कीमत क्या है, परफॉर्मेंस क्या है। दोस्तों वीडियो को शेयर करिएगा और ऐसे ही वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करिएगा चैनल को। धन्यवाद।